तो दोस्तों, आप भी बनना चाहते हैं ms word में एक्सपर्ट, ms word में ID card, certificate, visiting card आदि सब डिजाइन करना सीखना चाहते हैं तो बने रहिए वीडियो में अंत तक। आज मैं आपको सिखाने वाला हूं ms word में visiting card कैसे डिजाइन करते हैं। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक करते हैं और शेयर अपने दोस्तों तक जरूर करें। मैंने ms word का कंप्लीट ट्यूटोरियल चार्ट पार्ट में आपके इस यूट्यूब पर चैनल पर डाल रखा है, आप चाहें तो उसको विजिट कर सकते हैं, उसमें सारी बारीकी की चीज़ें मैंने बताई हुई है। तो लेट्स बिगिन, इस वीडियो को शुरू करते हैं। चलिए दोस्तों, तो दोस्तों हम आ चुके हैं ms word में और आपको ms word की स्क्रीन दिखाई दे रही होगी सामने। तो हम क्या करते हैं अब, सबसे पहले visiting card design, design करने के लिए आपको क्या करना होता है, उस कार्ड की साइज़ आपको सेट करनी होती है। तो कार्ड की साइज़ यानी पेज को सेटअप करना होता है। page setup करने के लिए आपको क्या करना होगा, सबसे पहले आपको जाना होगा, ये होम टैब है, आपको जाना होगा पेज लेआउट टैब के अंदर, आपको दिखाई दे रही होगी, रही होगी, मैं जूम करके बता रहा हूँ। तो पेज लेआउट टैब में जाने के बाद में आपको यहाँ पर साइज़ पर क्लिक करना है और लास्ट में जाना है, नीचे ही नीचे, सबसे नीचे आपको मिलेगा मोर पेपर साइज, यहाँ पर क्लिक करना है। और यहाँ पर क्लिक करने के बाद में आपके सामने एक डायलॉग बॉक्स ओपन होता है page setup का। यहाँ पर आपको विड्थ में 21 सेंटीमीटर और हाइट में 29.7 सेंटीमीटर दिख रहा है। तो हम इसको क्या करेंगे, कस्टमाइज करेंगे। और कस्टमाइज करने के लिए अपन क्या करेंगे, इसकी, इसकी जो विड्थ है उस विड्थ को अपन 9.7 रखेंगे और इसकी जो हाइट है इस हाइट को अपन 5.8 रखेंगे, 5.8 रखेंगे। अगर आपके यहाँ पर जो है, आ, वो स्केलिंग अगर इंचेज में दिखाई दे रही है तो आप उसकी स्केलिंग को 3.7 और 2.3 रखें। बाकी अगर सेंटीमीटर में दिखता है तो आप ये जो मैंने माप लगाया है ये आप रखें। उसके बाद में आपको क्या करना है, उसके बाद में एक चीज़ और करनी है आपको, इस मार्जिन पर क्लिक करना है और मार्जिन में यहाँ पर सभी जगह शून्य शून्य कर देना है, जीरो जीरो कर देना है चारों तरफ। जो टॉप बॉटम लेफ्ट और राइट मार्जिन है यहाँ पर चारों तरफ आपको कर देना है शून्य, यानी जीरो जीरो कर देना है। ये जीरो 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 और जीरो, और उसके बाद में आपको कर देना है ओके। ओके करने के बाद में यहाँ पर आपको फिक्स पर क्लिक करना है और डबल ओके करना है यहाँ पर। उसके बाद में आपका पेपर का साइज सेट हो जाएगा। अब मैं कंट्रोल के साथ में, क्योंकि पेपर जो है साइज उसकी छोटी है बहुत, तो हम लिखेंगे वो क्या लिखेंगे दिख नहीं पाएगा। तो कंट्रोल के साथ में माउस का जो रोलर है उसको आगे की तरफ घुमाना है, जिसको अपन स्क्रॉलर कहते हैं, स्क्रॉल रोलर कहते हैं। इसको आगे की तरफ ऐसे घुमाना है जैसे मैं घुमा रहा हूँ आगे की तरफ, तो पेज की साइज जो है वो बढ़ जाएगी। और यहाँ पर आपको जो राइट जो है मार्जिन, इसको अपन यहाँ पर थोड़ा सा एडजस्ट कर लेते हैं। बाकी आपका सारा सेटअप है। यहाँ पर देखेंगे आप, ये भी थोड़ा नीचे आ रहा है तो इसको अपन यहाँ पर सेट कर लेते हैं। जीरो जीरो रखना है, चारों तरफ का जो मार्जिन है वो जीरो जीरो रखना है।
अब हमें क्या करना है, सबसे पहले पेज जो है इस पेज का बैकग्राउंड कलर देना है। तो थोड़ा सा छोटा कर लेते हैं अपन ताकि हमें पूरा कलर नजर आएगा। ये अब पेज का बैकग्राउंड कलर देने के लिए आपको क्या करना होता है, इसी पेज लेआउट टैब में आपको पेज कलर्स दिखाई देंगे। ये पेज कलर्स, इस पेज कलर में जाने के बाद में यहाँ पर क्लिक करना है और यहाँ पर मोर कलर्स पर क्लिक करना है, सॉरी मोर, अ, फिल इफेक्ट्स पर क्लिक करना है। इफेक्ट्स पर, अ, क्लिक करने के बाद में आपको यहाँ पर प्री सेट में क्लिक करना है। आप चाहें तो यहाँ पर भी ले सकते हैं टू कलर्स, प्री सेट में भी ले सकते हैं और टू कलर्स भी, टू कलर ले लोगे तो भी कोई समस्या नहीं है। और आप यहाँ पर देखेंगे टू कलर्स में देखो यहाँ पर ग्रेडियंट वाला है, आप चाहें तो टेक्सचर, टेक्सचर फिल कर सकते हैं, पैटर्न कर सकते हैं या पिक्चर कर सकते हैं। मैं यहाँ पर कलर ले रहा हूँ और यहाँ पर जो आपको कलर वन दिख रहा है, इस कलर वन में मैं कोई हल्का सा कलर ले लेता हूँ। जैसे मैंने ये ले लिया है, मैंने यहाँ पर ग्रीन कलर ले लिया है, हल्का ग्रीन कलर ले लिया है। और दूसरा कलर ले लेता हूँ मैं कोई यहाँ पर, हम्म, ये हल्का सा जो आपका, अ, ऑरेंज टाइप का दिख रहा है, दूसरा कलर दिख रहा है, इसको मैं ले लेता हूँ। और यहाँ पर आप देखेंगे कि आपको शेडिंग की स्टाइल जो है वो नज़र आ रही है, vertically, diagonally up, diagonally down. तो आप यहाँ पर क्या कर सकते हैं, इसमें चेक कर लेते हैं क्लिक करते हुए, है ना, आपको कैसा रखना है। ये इस प्रकार की आपको क्या दिखेगी, कार्ड की जो है वो सैंपल नज़र आ रहा है आपको सामने किस प्रकार से नज़र आएगा। ठीक है, तो आप कोई सा भी एक रख सकते हैं, diagonally up diagonally down, okay कर देंगे यहाँ पर। और ओके करते ही आपके सामने इस प्रकार का ग्रेडियंट नज़र आएगा, ये आप फिल कर सकते हैं। और भी यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें मिलती है, आप चाहें तो यहाँ पर आगे और भी कर सकते हैं, मोर इफेक्ट्स में, इफेक्ट्स फिल इफेक्ट्स में, आ, प्री सेट वाला भी कर सकते हैं। ट्रांसपेरेंसी भी आप यहाँ से कम ज़्यादा कर सकते हैं, चाहे तो कलर की ट्रांसपेरेंसी। प्री सेट में जाना पड़ेगा हमें, और पहले से ही जो है वो आप ले सकते हैं। इस प्रकार से आप जो है वो क्या कर सकते हैं, अलग-अलग ग्रेडियंट फिल कर सकते हैं। मैं यहाँ पर कैंसिल करता हूँ, मुझे इसी प्रकार का जो कि है वो इफेक्ट यहाँ पर चाहिए। अब हम क्या करते हैं, यहाँ से लिखना शुरू करते हैं। मैं इसको जूम कर लेता हूँ। ये अब यहाँ पर आपको नाम लिखना है, जैसे कोई संचालक है तो उसका नाम लिखना है, जैसे मैं, मैं अपना ही नाम लिख देता हूँ, बैक स्पेस करता हूँ और मैं यहाँ पर नाम लिखता हूँ। जैसे कैपिटल में लिखना है तो आप कैप्स लॉक ऑन कर रखें, ठीक है, ये आप लिख देंगे नाम, ठीक है, या, हम्म, सबसे पहले या इसको अब आप क्या करेंगे, इसको थोड़ा अपन सेलेक्ट करेंगे इस प्रकार से। कैसे करेंगे, शिफ्ट के साथ में आपको लेफ्ट एरो की दबा दबाना है, या आप इसके ऊपर डबल क्लिक भी कर सकते हैं। मैं इसको कंट्रोल बी के साथ में बोल्ड कर देता हूं और इसका कलर जो है वो आप यहाँ से होम टैब में जाएंगे, कलर में जाएंगे, चाहे तो आप रेड कलर ले सकते हैं, बाकी आप बहुत सारे कलर आपके सामने मिलेंगे। जो भी आपको कलर अच्छा लगता है वो कलर यहाँ से सेट कर लें, जो कलर आपको अच्छा लगता है वो ये, जैसे मुझे ये अच्छा लग रहा है। और यहाँ से आप इसका जो फ़ॉन्ट स्टाइल है वो चेंज कर लें, कोई सा भी जो अच्छा लगे। अब ये फ़ॉन्ट स्टाइल चेंज करने के लिए मैं इसको थोड़ा छोटा करता हूँ ताकि फ़ॉन्ट जो है उसकी स्टाइल आपको नज़र आए। अभी सामने आ रहा है तो दिखेगा नहीं, इसलिए हम जैसे मैं ये करके देखता हूँ। चलिए ये थोड़ा अच्छा लग रहा है, ये अच्छा लग रहा है, ठीक है। उसके बाद में आप इसका साइज़ जो है आप देख रहे हैं ग्यारह है, तो ठीक है। आपको टेप प्रेस करना है, टेप बटन प्रेस करना है और यहाँ पर लिखना है मोबाइल नंबर। तो <clears throat> मैं लिख देता हूँ एम ओ बी और फिर कोलन लगा देना है। उसके बाद में आपको यहाँ पर मोबाइल नंबर लिख दीजिए, जैसे मैं मेरा मोबाइल नंबर लिखता हूँ, ये मैंने मोबाइल नंबर लिख दिए। आप चाहें तो एक नंबर और ऐड कर सकते हैं। और एक और ऐड करने के लिए आप क्या करेंगे, आप शिफ्ट के साथ में एंटर प्रेस करेंगे। शिफ्ट दबा दे, दबाते हुए एंटर प्रेस करना है और फिर आप टेप से कर्सर को आगे ले जाएंगे। कर्सर आपको दिख रहा होगा, मुझे मेरा ख्याल है, क्योंकि कर्सर का जो कलर है वो ग्रेडियंट के हिसाब से आ रहा है। तो आप यहाँ पर इसको टेप प्रेस करें और अब टेप प्रेस नहीं करना है, वापस यहाँ पर आने के बाद अब स्पेस से आगे चलना है। तो मैं स्पेस से आगे चलता हूँ और कोई यहाँ पर एक्स वाई जेड कोई नंबर टाइप कर देता हूँ। जैसे मैं कुछ भी लिख देता हूँ, X Y Z double seven three seven nine zero two five eight zero, जैसे मैंने एक नंबर ये और ऐड कर दिया है। आप चाहें तो यहाँ पर इसको सिलेक्ट करें और सिलेक्ट करने के बाद में यहाँ पर होम टैब में आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा, ये इसको कहते हैं स्पेसिंग। यहाँ पर आप स्पेसिंग ज़ीरो वन पॉइंट ज़ीरो कर दें, स्पेसिंग और कम हो जाएगी। इस प्रकार से आप लगा सकते हैं। ये दो चीज़ें अपन ने कर दी है। उसके बाद में अब अपन लिखेंगे जो भी आपकी संस्था है उसका पूरा नाम। नाम लिखने के लिए आपको क्या करना है, इंसर्ट टैब में जाना है, शेप पर क्लिक करना है और यहाँ पर एक आपको मिलेगा टेक्स्ट बॉक्स। यहाँ पर आपको मिलेगा एक टेक्स्ट बॉक्स। ये टेक्स्ट बॉक्स है, इस पर क्लिक करना है। मैंने रिसेंटली यूज़ किया है, बाकी आपको नीचे मिलेगा ये, ये टेक्स्ट बॉक्स यहाँ पर मिलेगा ये। तो मैं टेक्स्ट बॉक्स पर क्लिक करता हूँ यहाँ पर और यहाँ पर एक टेक्स्ट बॉक्स ड्रॉ करता हूँ। जैसे मैंने ये टेक्स्ट बॉक्स ड्रॉ कर लिया है और अब मैं यहाँ पर नाम लिखूंगा, तो मैं लिखता हूँ तो दोस्तों मैंने नाम लिख लिया है और अब इसको करते हैं सिलेक्ट। इसको करते हैं सिलेक्ट करने के बाद में कंट्रोल बी से बोल्ड कर लेते हैं और कंट्रोल शिफ्ट और ग्रेटर देन की की से अपन इसका साइज थोड़ा बढ़ाते हैं। ये मैंने थोड़ा साइज बढ़ा लिया है और अब इसको अपन क्या करते हैं, यहाँ से इस बॉक्स को थोड़ा बड़ा करते हैं। ये कर लिया मैंने बॉक्स को बड़ा।
अभी एक जो है अक्षर वो इसमें नहीं दिखाई दे रहा है, तो अपन क्या करते हैं, थोड़ा सा इसकी साइज को एडजस्ट करेंगे और मैं इसको सिलेक्ट करके थोड़ा साइज छोटा कर लेता हूँ। ये कर लिया है मैंने छोटा। अभी क्या करना है कि आप देख रहे होंगे कि पीछे का जो ग्रेडियंट है वो नज़र नहीं आ रहा है। अब ग्रेडियंट नज़र नहीं आ रहा तो आपको क्या करना है, ये जो बॉक्स है इस पर आपको इस प्रकार से क्लिक करना है, ये ये सिलेक्ट हो जाएगा। सिलेक्ट होने के बाद में आप यहाँ पर देखेंगे कि एक फॉर्मेट टैब बनी हुई है। इस फॉर्मेट टैब पर अगर आपने क्लिक नहीं किया है तो ठीक है, बाकी कर रखा है तो अच्छी बात है। तो आपको यहाँ पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको मिलेगा एक ऑप्शन शेप फिल का, यहाँ पर जाकर आप इसको कर दें नो फिल। उसके बाद में एक यहाँ पर ऑप्शन और मिलेगा शेप आउटलाइन, जो आपको दिख रही है ना ये आउटलाइन आ रही है, ये आउटलाइन हटाने के लिए नो आउटलाइन कर देंगे। अब आप देख रहे होंगे कि वो सारा जो आ रहा था वो सब गायब हो चुका है। अब देखेंगे अपन इसमें और कुछ इफेक्ट्स कैसे डालते हैं। इससे पहले अपन फॉर्मेटिंग टैब, फॉर्मेट टैब में यहाँ पर एक चीज़ और देख लेते हैं कि इसको सेंटर अलाइन कर देते हैं। और सेंटर अलाइन करने के लिए आपको यहाँ पर ये एक अलाइनमेंट का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है और यहाँ पर सेंटर अलाइन कर देना है। ये सेंटर अलाइन हो जाएगा। उसके बाद में इसके बाद में अभी देखेंगे आप कि इसको ये जो आपका अक्षर लिखा हुआ है, नेम लिखा हुआ है, इसको भी सेंटर में लेना है। कंट्रोल ई प्रेस करना है, आपको सेंटर में अलाइन हो जाएगा और इस पूरे को सिलेक्ट कर लेना है। ये सिलेक्ट करने के बाद में आप होम टैब में आएंगे, यहाँ पर आप टेक्स्ट का जो है कलर इस प्रकार से आपको दे देंगे कलर, लेकिन जो आपको उचित लगता है, क्योंकि यहाँ पर बहुत सारे आपको मिलेंगे, तो जो इस ग्रेडियंट पर उचित लगे, जो अच्छा लगे। और भी यहाँ पर मैं आपको बताऊंगा, जैसे आप देखेंगे कि फॉर्मेट टैब में एक ग्लो वाला ऑप्शन मिलता है। फॉर्मेट टैब में यहाँ पर एक ऑप्शन मिलता है आपको टेक्स्ट ग्लो, है ना। तो यहाँ पर यहाँ पर ग्लो पर जाएंगे अपन और ग्लो में जाने के बाद में आपको एक, एक सा टेक्स्ट सेलेक्ट कर लेंगे जिसमें ग्लो नज़र आए, ठीक है। जैसे अपन ये ले लेते हैं और फिर अपन होम टैब में जाते हैं। होम टैब में जाने के बाद में ये जो दिख रहा है, आप यहाँ से कोई टेक्स्ट जो है वो ले लेंगे, जो भी आपको अच्छा लगे वो ले लेंगे। हम्म, जैसे ये मुझे ठीक लग रहा है तो मैंने ये ले लिया है। और इसको हम क्या करेंगे, थोड़ा सा ऊपर शिफ्ट कर लेंगे एरो की से।
तो दोस्तों मैंने इसको एडजस्ट कर लिया है। अब आप देख रहे होंगे कि बिल्कुल सेंटर में आ चुका है और कम्प्लीटली जगह पर कवर हो चुका है। ये नंबर अगर आपको थोड़े बड़े दिखते हैं, अगर और ऐसा लगता है कि ये नंबर बड़े हैं, तो आप कंट्रोल शिफ्ट से इनको छोटा छोटा कर सकते हैं। इस प्रकार से थोड़ा छोटा कर लेंगे और यहाँ पर एक स्पेस और दे देंगे थोड़ा सा, ये इस प्रकार से आप स्पेस देकर भी यह नंबर ये कर सकते हैं। बाकी ये सारा हो गया है। अब हमें क्या करना है दोस्तों, इसके नीचे और बहुत सारी जानकारी लिखनी है, तो हम फिर से यहाँ पर जाएंगे इंसर्ट टैब में। इंसर्ट में जाने के बाद शेप पर जाएंगे और शेप में जाने के बाद में यहाँ पर एक टेक्स्ट बॉक्स और सेलेक्ट करेंगे। टेक्स्ट बॉक्स सेलेक्ट करने के बाद में अपने को जो भी अक्षर लिखने हैं, जैसे मैं यहाँ पे लिखता हूँ R S R S C I T A C O M P P L E T complete C O M P U T R C O U R S E computer course. ये लिखने के बाद में हम क्या करेंगे, इसको सिलेक्ट करेंगे। सिलेक्ट करते ही आपको होम टैब में जाना है। यहाँ पर आपको केस का ऑप्शन मिलेगा। केस का ऑप्शन मिलना है, कैपिटलाइज ईच वर्ड पर क्लिक करना है केस में जाकर, और इस प्रकार से आपका क्या हो जाएगा, ये आपका जो है, मैं फिर से जाता हूँ वहाँ पर, समथिंग वेंट रॉन्ग, मेरे से कोई मिस्टेक हुई है। यहाँ पर केस पर जाना है, केस पर जाने के बाद में कैपिटलाइज ईच वर्ड कर देना है। इस प्रकार से आपको कर देना है। कैप्स लॉक ऑन नहीं रखना है, बाकी समस्या हो जाएगी। और यहाँ पर आपको क्या करना है, यहाँ पर ये जो है ना इसको फिर से लिखना पड़ेगा क्योंकि दोनों सारे कैपिटल में लिखना है आपको, सबका ऐसा नहीं करना है। तो आर एस करके मैं वापस कर देता हूँ सी आई टी, ये आर एस सी टी, और ये जो आर एस सी I T हमने लिखा है इसको थोड़ा, क्योंकि ये स्पेशल वर्ड है तो मैं कंट्रोल बी करता हूँ और इसका कलर मैं थोड़ा रेड कर लेता हूँ, बिल्कुल रेड कलर, रेडिश कलर चाहिए इसका, तो मैंने रेडिश कलर कर दिया है। और अब आपको सबको सिलेक्ट करना है यहाँ पर ऐसे, फिर कंट्रोल शिफ्ट लेस देन से इसकी साइज़ को करना है छोटा, और छोटा करने के बाद में वही काम करना है जो हमने ऊपर वाले टेक्स्ट में नाम लिखने में किया था। फिल में जाना है, शेप फिल में, और नो फिल कर देना है।
नो फिल। उसके बाद में इसकी आउटलाइन पर जाना है, यहाँ पर बार क्लिक करते हुए ये क्लिक किया है, आउटलाइन पर जाना है, नो आउटलाइन करना है, ठीक है। और इसका जो कलर है ये इधर वाले का, इधर वाले का कलर ये आप चाहें तो यहाँ से चेंज कर सकते हैं। ये कलर आप यहाँ से चेंज कर देंगे। जैसे मैं यहाँ पर रेड नहीं लूँगा और दूसरा कलर लूँगा कोई जो अच्छे से दिखे। ये ठीक लग रहा है तो अपन ये कर लेते हैं और कंट्रोल बी से इसको बोल्ड भी कर लेते हैं। और आपको क्या करना है, फॉर्मेट टैब में जाना है, सेम वही काम करना है, अलाइन करना है इसको सेंटर, और इसका अलाइनमेंट यहाँ पर क्लिक करते हुए आपको कंट्रोल ई प्रेस करना है, बीच में आ जाएगा। और उसके बाद में आपको यहाँ पर इसको ऊपर की साइड में सेटअप करना है। ये कर लेंगे अपन, इसको सेंटर अलाइन कर देते हैं और कंप्लीट हो जाएगा काम। ठीक है साहब, अब आप देखेंगे कितना एरिया बचा पड़ा है आपके पास में, इतना सारा एरिया बचा पड़ा है। अब हम यहाँ पर और भी बहुत सारी चीज़ें लिखेंगे। और कुछ लिखने के लिए आपको यहाँ पर शेप पर जाना है, टेक्स्ट बॉक्स लेना है, ड्रॉ करना है टेक्स्ट बॉक्स और उसमें आपको लिखना है। जैसे तो दोस्तों मैंने यहाँ पर एक्स्ट्रा डिटेल्स लिख ली है और ये डिटेल लिखने के बाद में आपको क्या करना है, अब बस इनकी वही फॉर्मेटिंग करनी, कलर देना है आपको, इनको सेलेक्ट करें, कंट्रोल बी से बोल्ड करें, बोल्ड करने के बाद में आप इनका फॉर्मेटिंग चेंज कर सकते हैं, यानी फॉन्ट चेंज कर सकते हैं। होम टैब में जाएं, होम टैब में जाने के बाद में आपको क्या करना है, इधर से इनका फॉन्ट का जो है वो स्टाइल आपको चूज़ करना है, कोई सा भी फॉन्ट स्टाइल आप चूज़ कर सकते हैं। ये मुझे अच्छा लग रहा है तो मैं ये ले लेता हूँ। और ये लेने के बाद में मैं इनके बीच में जो स्पेसिंग है, क्योंकि छोटा पड़ रहा है तो स्पेसिंग को कम करते हैं, यहाँ पर मैं कम कर लेता हूँ। और हम इस सबको सिलेक्ट करेंगे पहले, यहाँ पर सिलेक्ट करने के बाद में ये सिलेक्ट कर लिया है और कंट्रोल शिफ्ट लेस देन के माध्यम से अपन इसकी साइज़ को कर लेंगे छोटा। और <clears throat> फिर आपको क्या करना है, ये करने के बाद में इनको थोड़ा सा कलर दे देना है, कोई सा भी अच्छा वाला कलर दे देते हैं। ये ठीक लग रहा है तो ये कलर अपने दे दिया है। और इसका जो है वही सेम सेम काम करना है, format tab, fill, no fill, उसके बाद में आउटलाइन, नो आउटलाइन, ठीक है। और अलाइन करना है सेंटर, आपको यहाँ पर क्लिक करना है, बीच में कंट्रोल ई प्रेस करना है, सेंटर अलाइनमेंट दे देना है और इनको ले जाना है ऊपर। थोड़ा सा ऊपर ले लेते हैं इसको एरो की से, और फिर यहाँ पर अपन अलाइनमेंट कर देते हैं सेंटर, ये सेंटर कर दिया है, ये आ जाएगा। अब आपको यहाँ पर दिख रहा होगा बहुत अच्छे से कार्ड डिजाइन हो गया है। अब बाकी की कुछ और एक्स्ट्रा जानकारी है वो अपन नीचे कैसे लिखेंगे, तो मैं जल्दी से एक्स्ट्रा जानकारी टाइप कर लेता हूँ। ऐसे ही आपको टेक्स्ट बॉक्स लेना है, क्या लेना है, टेक्स्ट बॉक्स। तो जल्दी से मैं ले लेता हूँ और उसको टाइप कर लेता हूँ। तो दोस्तों मैंने यहाँ पर सारी चीज़ें लिख ली है और लिखने के बाद में जैसे मैं कंप्यूटर और इससे संबंधित सभी कार्य यहाँ पर लिखा है, इसको सिलेक्ट करेंगे, सेलेक्ट करके इसका साइज़ थोड़ा बढ़ाएंगे, साइज़ बढ़ा लेता हूँ मैं, ये साइज़ बढ़ा लिया है। और साइज़ बढ़ाने के बाद में ये जो पूरा दिख रहा है आपको, ये पूरी जो शेप अपन ने इंसर्ट की है, इस शेप को अपने को करना होगा फिल। और फिल करने के लिए अपन क्या करेंगे, फॉर्मेट टैब में जाएंगे, फिल शेप पर जाएंगे और एक कोई कलर ले लेंगे जिससे इसको फिल करना है। कोई ऐसा कलर ले लेंगे जिससे ये अच्छा, ये अच्छा लग रहा है। और उसके बाद में यहाँ पर टेक्स्ट को जो है वो कलर देना है, तो टेक्स्ट को कलर देने के लिए अपन क्या करेंगे, टेक्स्ट को सिलेक्ट करेंगे यहाँ पर, और उसके बाद में होम टैब में यहाँ पर टेक्स्ट का कोई कलर ले लेंगे तो अपन, जैसे ये ठीक लग रहा है हरा कलर, ये ठीक नहीं लग रहा है, जो भी आपको अच्छा लगता है वो कलर आपको लेना है। मैं यहाँ पर कोई दूसरा सेलेक्ट करता हूँ ताकि वो अच्छे से नज़र आए। ये ठीक है, इसको मैं कंट्रोल ई से सेंटर लाइन कर देता हूँ और बाकी सारा काम कंप्लीट है। ये हो गया है। इसको थोड़ा टेक्स्ट बॉक्स को ओपन लेते हैं ऊपर, और फॉर्मेट टैब में जाकर इसका अलाइनमेंट कर देते हैं सेंटर।
ये हो गया है, इतना सारा लिख दिया है हमने दोस्तों। उसके बाद में हम लास्ट जो चीज़ है वो लिखेंगे अपना पता। पता लिखने के लिए हम क्या करेंगे, इसी टेक्स्ट बॉक्स को अपन नीचे लेंगे और मैं यहाँ पर कंट्रोल प्रेस करता हूँ, इस पर क्लिक, क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद में आपको कंट्रोल प्रेस करना है, आपको कुछ नज़र आएगा, दिख रहा है आपको प्लस का साइन, और क्लिक करते हुए नीचे ड्रैग करना है। क्या करना है, कंट्रोल क्लिक एंड ड्रैग। एक ही मिनट, थोड़ा सा डिस्टर्बेंस चल रहा है। कंट्रोल क्लिक और ड्रैग, ये जैसे मैंने कर लिया, अब आपको दिख रहा होगा कंट्रोल क्लिक और ड्रैग करना है। और यहाँ पर ये इसको मिटा देते हैं, सबको मिटा देते हैं, और मैं जल्दी से दूसरा टेक्स्ट यहाँ पर जो लिखना है वो ले लेता हूँ। तो दोस्तों मैंने यहाँ पर लिख लिया है, और अब इसको क्या है कि ये भी ये पट्टी में नहीं रखना है अपने को, इसमें आपको इसका जो बैकग्राउंड नहीं देना है। तो आप क्या करेंगे, वो इस फॉर्मेट टैब पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर क्लिक करने के बाद में फॉर्मेट में जाना है और शेप फिल में जाना है, नो फिल कर देना है। ये नो फिल कर दिया है अपन ने, और इसका आउटलाइन भी हटा देना है, नो आउटलाइन पर क्लिक कर देना है। और ये होने के बाद में इसको हम थोड़ा नीचे खिसका लेंगे, इसको नीचे खिसकाना है। चाहे तो आप इसका कलर भी चेंज कर सकते हैं। नीचे खिसकाने के बाद में आपको यहाँ पर जाना है और यहाँ पर इसको सेंटर अलाइन कर देना है। सेंटर अलाइन करने के बाद में ये आपको अच्छा दिख रहा होगा। ठीक है दोस्तों, अब यहाँ पर कुछ जगह और बची है, इस जगह में आपको कुछ एक्स वाई जेड और चीज़ें लिख देनी है। जैसे मैं लिख देता हूँ यहाँ पर, और मैं इसी को वापस लूँगा टेक्स्ट बॉक्स को। क्लिक यहाँ पर आपको लाना है, ऐसा प्लस का साइन होना चाहिए, कंट्रोल कर, प्रेस करना है, क्लिक करते हुए ड्रैग करना है, क्लिक एंड ड्रैग। एक मिनट, मेरे समस्या हो रही है। ये देखो दो बन गए हैं। अब ये हो गया एक, तो एक ये हो गया है। इसको अपन थोड़ा ऊपर लेते हैं, इसको मिटा देते हैं, और यहाँ पर कोई एक्स्ट्रा जानकारी है वो लिख देता हूँ, मैं जल्दी से लिख देता हूँ। तो दोस्तों मैंने यहाँ पर ई मित्र के बारे में भी लिख दिया है, और आपको क्या करना है, बस इसका भी कोई कलर आपको जो अच्छा लगता है वो दे सकते हैं, कलर दे सकते हैं, ग्लो दे सकते हैं, जैसा आपको चाहिए वैसा दे, दे सकते हैं। इसको अपन यहाँ से कोई कलर जो है फॉर्मेटिंग दे देते हैं, जैसे मैं यहाँ पर ये फॉर्मेटिंग अप्लाई कर देता हूँ। ये ई मित्र सर्विस अवेलेबल कर दिया है मैंने। इसको आपको क्या करना है, फॉर्मेट टैब में जाना है और इसको फिर से सेंटर लाइन कर देना है। ये मैं सेंटर लाइन कर देता हूँ, ये सेंटर, और उसके बाद में आ, इसमें क्लिक करके कंट्रोल ई कर देते हैं, कंट्रोल ई, सेंटर लाइन रखना है आपको। तो दोस्तों इस प्रकार से आपका देखिए, मैं इसको छोटा करता हूँ और आपको बताता हूँ कैसा दिख रहा है।
ये आपका कार्ड बन चुका है, आप देख रहे होंगे। अब यहाँ पर आपको हरी हरी लाइन दिखाई दे रही है, हरी हरी लाइन दिखाई दे रही है, है ना। और यहाँ पर आप देख पाएंगे, छोटा करने पर पता चल रहा है कि ये जो हमने लिखा है कंप्लीट कंप्यूटर कोर्स, ये थोड़ा छोटा पड़ रहा है। इस कोर्स को करते हैं बड़ा, सेलेक्ट करना है और कंट्रोल शिफ्ट के साथ में ग्रेटर देन एरो प्रेस करना है, तो ये हो जाएगा बड़ा। और इस प्रकार से अब अपन इसको छोटा करके देखते हैं सब पूरे को। ये अभी आपको सारा नज़र आ रहा है। अब यहाँ पर आपको कुछ ये दिख रहा है, हरी पट्टी में लाइन नज़र आ रही है, तो हम क्या करेंगे, एफ सेवन प्रेस करेंगे और एफ सेवन करके हम सारा इग्नोर कर देंगे। Ignore alls, ignore alls, ignore once, ignore once, सब इग्नोर कर देंगे। ओके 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 डन कर देंगे अपन। ओके ओके, तो दोस्तों हमने सबको इग्नोर कर दिया है और सारी चीज़ें यहाँ पर हो चुकी है। और इस, इस ई मित्र सर्विस को थोड़ा नीचे खिसका लेते हैं अपन यहाँ से। ये बस अब सारा काम हो चुका है। अब आपको क्या करना है, इस कार्ड को आपको सेव करना है तो कंट्रोल एस प्रेस करना है। कंट्रोल एस प्रेस करने के बाद में आपको जैसे मैंने ये लिखा है, मेरा नाम बाय डिफ़ॉल्ट इसने ले लिया है, तो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ और मैं एंड पर क्लिक करता हूँ और हम्म, अपन लिखते हैं visiting card और एंटर कर देते हैं। visiting card हो गया है और सेव कर लेते हैं। तो दोस्तों आपको वीडियो अच्छा लगा होगा, अगर वीडियो अच्छा लगा है तो सब्सक्राइब कर दे चैनल को और अपने दोस्तों तक शेयर करना है कि इस प्रकार से अपन ms word में ID card कैसे डिज़ाइन करते हैं या visiting card कैसे करते हैं। ID card में नेक्स्ट वीडियो में बताने वाला हूं। तो इस वीडियो में अपन ने visiting card design किया है, आप इसको देख सकते हैं आसानी से और वीडियो को पॉज करके भी देख सकते हैं। सारी चीज़ें प्रॉपरली मैंने आपको बताई है। बहुत।